लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें किल्स के लेगो और तुर करें को wipeई उपे उंद नयाद। कि उट टे दो से और हां बना почти Stanisю I Ĩशー relationships बारी बारी बारी.. बारी बारे बारी इंग को अध्यार बारे ठाल भारी उकमा को अध्यार को लुड़िया है बारी जब ऑारी गुट मानिंग, रादा कौन सा गुट भरा है इस मॉनिंग में? वही रोज के जैसा दिन, जिसका हर पल मेरे लिए तैय कर दया गया हो, कि मुझे क्या करना है गुट मॉनिंग ममी, गुट मॉनिंग कैसी हो बेटी? ठीक हो ममी यह क्या? फिर दूद? मा मेरे कितनी बार का है मुझे दूद पीना अच्छा नहीं लगता I hate milk मैं कोई बच्ची तोड़े नहीं हूँ यह सब अपने पापा से कहना, यह उन्हीं का होकम है और बच्ची तो तुम हो ही वाह मा, कभी कहते हैं तुम्हें यह सब नहीं करना चाहिए क्योंकि तुम बड़ी हो और कभी कहते हैं यह सब करने के तुम्हारी उम्र नहीं क्योंकि तुम बच्ची हो यानि, जब उनकी मर्जी चाहे, मैं बच्ची हो गए और जब उनकी मर्जी चाहे, मैं बड़ी हो गए तु इसलिए उचा बोल रही है, क्योंकि तेरे पापा घर में नहीं है Yes, I heard नमसे रतन सिंग यह बच्चे कौन है? ठाकुर साहब, यह मेरी बेटी और दामाद है आपसे आशिवाद देने आए जीते रहो, जीते रहो भाई आपकी बेटी की शादी हो गई और हमें ख़बर तक नहीं आप हमारे मैनेजर हैं इतना हक तो हमारा बनता है शादी मैने नहीं करवाई ठाकुर साहब दोनों कॉलेज में पढ़ते थे वहीं दोस्ती हो गई और वहीं कोट मेरीज कर डाली कोट मेरीज बेटी आपकी है या कोट की और फिर आपकी बेटी ने यह भी जरूरी नहीं समझा कि आपकी इजासत ले ले उसे डर था ठाकुर साहब वही इजासत लेने आएगी तो मैं ना कर दूगा क्यों क्योंके लड़का हुनाहार तो है मगर ठाकुर नहीं ठाकुरों के रिष्टे ठाकुरों में ही होते है रतन सिंग फिर यह शादी मंजूर करके मेरे पास आने के तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई जमाना बदल गए है ठाकु साहब कुछ ने बदला है रतन सिंग कुछ ने बदला किरकिट अतन रंग बदल सकता है मगर अशेर कभी नहीं ठाकुरों के आनबान मान मर्यादा कभी नहीं बदलती कभी नहीं अब आप जा सकते हैं और आएंदा यहां आने के तकलीफ ना केज़ेगा आप बेवजय नाराज हो रहे थे लीजे चाह पीजे यह उनका नीजी मामला है आपको क्या आप चुब रही है रिष्टा बराबर वालों में होता है हाँ राधा का रिष्टा हमने ठाकुरांबर सिंग के साथ करने का फैसला क्या है कले उनकी माताजी हमारी बेटी को देखने आ रही है उमा देवी राधा की मरजी भी पूछ ली जाती तो अच्छा होता आपके पिताजी ने आपकी मरजी पूछी थी जी नहीं तो फिर हमें भी आपके बेटी से पूछने के कोई ज़रोत नहीं उसका अच्छा बुरा हम खुद समझते हैं वाँ बिलकुल चान का टुकडा है आपकी बेटी मेरे अंबर और इसकी चान सुरज किसी जोडी बनेगी शायद शर्मा आ गई तो हम यह रिष्टा पका समझें रिष्टा आपके खानदान से किया है ठाकुर सहाब राधा को देखने तो आपकी जिद के लिए चली आई आपकी बेटी बहुत खुशकिसमत है वो एक हवेली से निकलकर दूसरी हवेली में जा रही है मा मैं यह शादी नहीं करूँ मैंने अब इस जिंदगी देखी कहा है इस हवेली के बाहर दुनिया क्या है कैसी है मैंने अब कुछ जाना नहीं मा हमने किसी चीज की कमी ने रखी बेटी तुझे जो कुछ भी चाहिए वो सब कुछ इस हवेली में मौजूद है मा मैं दुनिया को अपनी आखों से देखना चाहती हूं अपनी ढंग से खोशना चाहती हूं ढोनना चाहती हूं अपनी दिमाग से सोचना चाहती हूं मैं मेरी भी दुनिया है मा सिर्फ तुम्हारी और पापा के ही नहीं आखिर तु चाती क्या है? मैं इस हवेली से बाहर निकला जाती हूँ जब कॉलेज जाने के लिए भी तेरे पापा राजी नहीं हुए तो तुने ये कैसे सोच लिया कि तेरे बाहर जाने के लिए इजासत दे देंगे वो तुम एक पर पूछ के तो देखो नमा, प्लीज इस हवेली में औरतों को राय देने का नहीं सिर्फ सुनने का हक है तो छीक है कहां जा रही हूँ इस घर में सर्फ एक ही तो है जिसे मेरी मर्जी की फिक्र है चाचा जी, चाचा जी क्या बात है बेटी ये क्या हल बना रखा है अपने कमरे का जो जिन्दगी का हाल है वही इस कमरे का है मैं तो खुद तनहयूं में रहता हूँ इस कमरे की देखबाल कौन करे आप कस्तूरी से इतना प्यार करते थे जान तो चले गई जिसम रहे गया जिसे जगाता हूँ और सुलाता हूँ खेर छुड़ो इन बातों को पहले ये बताओ कि मेरी बेटी के चेहरे पर ये उदासी कैसी चाचा जी मैं कुछ दिनों के रिज हविली से बाहर जाना चाहती हूँ वह अपनी हिलसेशन में कोठी है ना वहाँ और तुम्हारा वो ठानेदार बाग तुम्हे जाने के लिए इजासत नहीं दे रहा है क्यों इसलिए तुम्हे आपके पास आई हूँ पेजी तेरे लिए तुम्हे यहां ठिका हूँ वरना वरना कस्तूरी की मौत के बाद मेरे जीने की कुई वजा नहीं रह गई थी कुछ शराब ने सहारा दिया और कुछ कस्तूरी की याद ने पाकी तेरी खुशियों को बड़े होते देखने की तमन्ना चाचा जी तो आप आपासे बात करेंगे न बात? अरे पगली अगर जरूरी हो तुल्ला लूंगा तेरे लिए चाचा जी मैं अक्सर शराबियों के मूह नहीं लगता हूँ चाहे वो मेरा छोटा भाई क्यों नहों तो मैं अगर पैसे चाहिए तो जाकर मैनेजर से ले लो मेरी खुशियां आपकी महरवानी की महताज नहीं है भाई साब मैं रादा की खुशी मांगने आया था वो कुछ दिनों के लिए इल्सेशन की कोटी में जाना चाहती है अपते बेटी की खुशी की हर चीज वहिया किये है हमने हद कड़ी सोने की भी हो तो कंगन नहीं बन जाती भाई साब यहां उसे सांस लेने के लिए भी आपसे अजासत लेनी पड़ती है खुले हवा में सांस लेगी तो उसकी सहत भी बन जाएगी और आपकी मान, मर्यादा और प्रतिष्टा को कोई कमी नहीं होगी आकर वो अपने ही कोटी पर तो जा रही है ठीक है, मगर सिर्फ कुछ दिनों के लिए और उसके हिफाज़त के लिए उसके साथ दो चार आत्मी भी कर देना राम, राम, मालिकन जी, राम, राम, भाई जी उतरियो, बेबी जी पता ने बापा ने इन बेब कुफ़ा को मेरे साथ क्यों बेज दिया है आप पयादा रखने के लिए शार आप चुप एक तो रास्ते में गाड़ी का एक्सिडेंट कर दिया उपर से रादा को यहां गिरा दिया, आखे तुम लोगों का ध्यान है किदर ध्यान, ध्यान कई और था इसलिए तो एक्सिडेंट किया हमने और फिर इस गाड़ी का इंतिजाम किया हमने और आपको सही सलामत यहां पर पहुचाया भी हमने और हर वक्त आपके साथ रहेंगे हम ही इडियोट थांक यू पुल्लू कहीं के उधर भार, उधर रहा यू इस तरह परिशान होने से कुछ नहीं होगा देखा न तुन्हें पापा ने इन्हें राओ केतु की तरह यहां पे भी भेज़ दिया है और तुने ही कहा था तुन इन्हें संभाल लेगी वहां पे भी कैद और यहां भी कैद हाँ हाँ बाबा मैंने कहा था कि मैंने संभाल लूँगी तू फिकर क्यों करती है तू यहां क्या करने आई है चार दिन आजाद पंची की तरह गुजारने के लिए न तो तुम वैसे ही गुजारोगी राधा मेरा विश्वास करो तुम फिर हाँ बेबी ठाकुर साब ने हमें काया साई की तरह तुमारे पीछे रहने के लिए लेकिन अब तुम घर में हूँ वो क्या है कि बेबी इन खिडियों में सलाख है नहीं है तो क्या हुआ यह शहर नहीं पहाड़ी इलाका है यहां की लोगों के दिल तरवाजे और खिड़कियों की तरह खुले होते हैं जाओ तुम यहां से जाए तो जाए कहा जहन्हुमें पुम पुम क्या हुआ रदात क्या हुआ क्या हुआ रदात कुछ सुना तुने? क्या? बासुरी की दुन बासुरी की दुन? तुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा? हाँ, सुनाई तो दे रही है लगता है, लगता है यह सुर मझे बुला रहे है की देखो, बिन्दिया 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 लेकिन मैं उसके लिए सिर्क दूड लेकर गया था और आज तो उसके लिए दूड लेकर गया था, कल पता नहीं बिंदिया तुम कहा जा रही हो नहीं बिंदिया नहीं हम बेबी आप इस लिबास में क्यों आपको कोई इतराज ने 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 लेकिन आपके साथ बिंदिया नहीं चल रही उसकी तब ठीक नहीं थी वैसे भी आपना हमारे साथ है ही मैं जरा रुमाल बोलाई हूँ हाँ जरूर लेके आओ हम तो आपके साथ है ही हमारी आखों में धूल छोक रही थी बिंदिया बन के खिसक रही थी हम भी कयामत की नजर रखते हैं सुनो तुम बेबी के साथ जाओ मैं बिंदिया का ख्याल रखता हूँ हमें बिंदिया का नहीं बेबी का ख्याल रखने के लिए बेजाओ बिंदू अकेली लड़की देखी तरी यह हमत शुक्रिया जी मुझे क्या बता जान बचाने का ये ना मिलता है जान बचाने का वो देखिये हां पापरे एक कदब और आगे लेती ना उस दुनिया में पहुंच जाती है आओ हाँ सुनो ठपर जोर से तो नहीं लगा ना अब इस गाल पर भी मार दीजे जी वरना बेचारे को शिकायत रहेगी के इसको मिला और इसे नहीं मिला मुझे माफ करतो दरह असल में बासोरी की दुन सुन्ते चुन्ते अरे ये बासोरी तुम बचा रहे थे फपर तुरी वालोगी ना मप मुझे शर्मिन दकत है मैं बच आरा था आपको बासोरी अच्छी लगती है क्या आपके बासुरी में इतनी कशिष्टी जैसे चांदनी रात में धीरे धीरे नदी बैती हो और जैसे नदी की धारा बैते बैते राधा राधा पुकाती हो इसलिए तो मैं देखना चाहती थी कौन है वो जो मुझे जानता नहीं फिर में मुझे आवाज दे रहा है तारीफ मेरी मत कीजिए तारीफ तो कीजिए इन बादियों की इन फूलों की इन पेरों की इन हवाओं जिलके मधूर संगीत से मिलकर मेरी बासुरी की आवाज आपको यहां तो कीच ले बाते तो बहुत अच्छी कर लेती हैं आप ये बाते नहीं, मैं सच कह रहा हूँ जरा अपनी आखें बंद कीजे कुछ सुनाई दिया हाँ क्या तुम्हारी बासुरी की आवाज रादा, चलो चलो कैसी ये, गंगा अरे महिया देर हो गई, क्या करें मा मा, क्याप्य आगए, क्याप्य आगए आगये तो, कि तरिशान चीमे तेरे लिए अरे बात बहुत कुछ हूं मा जी चाता है ररे, ररे को कलेला करना ची को क्या कर रहा है, चोड मुझे कई तह तक तो आज तक तो तुह घर लौटने में कभी इतनी देरी नहीं कुई हो गया था माा शांबया कहीं नहीं मिले कहीं नहीं मिले हम बहुत धुद जो रहे फर शाम बया को गए थे, शाम बया को गए थे अब वहाँ क्यों बैठा है जल्दी से हाथ मुधो ले और खाना खाले मुन्ना भी तेरे लिए भूका है मुझे भूक नहीं है माँ मुन्ना तू खाले आज इसब कहा हो रहा है एक तो पहली बार घर में इतनी देर साय हो और आप कहते भूक नहीं है लगता हम बार से वो ठाके आया है शांब्रिया खा कर तो आया हूँ तरह अपनी आखें बंद कीजिए कुछ सुनाई दिया हाँ क्या तुम्हारी बसरी की आवाज मैया अरे मैया दूद निकालने देन आरे मैया ओ देवी मा रुक जा देख देवी मा हमें न तोहार सिंग सुने से मढवा देंगे तोहार माचे के लिए चांदी के जालर बनवा देंगे लेकिन दूद निकालने तो देना मैया यह मैया आराम से जरा अरे अरे कहा जा रही है अरे यह रोज का नाटक है जब तक वो शाम की बासुरी नहीं सुनेगी दूद नहीं देगी ओ शाम भया शाम भया लो शू रही है ओ शाम भया उठो जल्ली उठो शाम भया क्या यार इतनी मीठी नीम से उठा दिया इसब का हो रहा है का हो रहा है इसब अरे तुम इतनी देर तक यहां खराटे भर रहे हो और वहां गया मैया दूद नहीं निकाले दे रही है तेम्पो का सारा दूद तो सहर जाएगा ताकि गया मैया के कानों में सुर पहुचे और हमार वालतिमा दूद तू चल मैं आया गया मैया आ रहे हैं शाम भया तो हार लिए पासरी बजाने अ bit गषद दूद अ सुप लिए सबदय बग्या कोबाइगा प्राटे युझ प्रुझ किश्ब बग्या जल में जैसे प्यासी मच्छरिया वही है हालत मेरी मुझे को तो बावरी बना गई बुरली की धुम तेरे मुझे को तो बावरी बना गई जब से मिले नेना तुम से मिले नेना तरप तरप दिन बिते अर जागी जागी रेना जब से मिले नेना तुम से मिले नेना तरप तरप जिन बिते अर जागी जागी रेना के जगुम से डिमावराए भरशाओ नेना था क raspू करति नेना रहोलावरр जा जागी रेना जなく रमदाब सिष्ष्ष्ष्ष्षिन ट anlam जाई करत No तेरी देख पे खुट से मिलवानी हुई तेरी पिसी मुलदी में हुई राधा दिवानी हुई तेरी देख लख तेरी देख लख खुद से में गाली हुई, फिर किसी मुर्गी में गोई, राधा दिवारी हुई है जनम जनम गरिष्टा है तेरा मेरा, बावरी में तेरी तु मेरा सामेरा पास भी बना के मुझको होट से लगा, जब से मिले नेना, तुम से मिले नेना कड़प तड़प दिन बिते और जागी जागी रहना, जब से मिले नेना, तुम से मिले नेना तरप तरप दिन दिते अर जागी जागी भेरा पूम ए घगागी हाँ लागी ठार वाँ न ऊ आञ आगा लागी जागीज को लागी अária परबटके उस पार से, जब तु खुपाए मुझे, मादर से हो जाओ मैं, दिल मेरा जूंडे तुझे निखाओ परबटके उस पार से, जब तु खुपाए मुझे, ताबर से हो जाओ मैं, दिल मेरा जूंडे तुझे रात दिन है तु ही तु मेरी निगाह में, बेपरार तक से दिल है तेरी चाह में, पाहि पसाने में खड़ी तेरी राह में, जब से मिले नैना, तुम से मिले नैना तडप तडप दिन बिते अर जाओ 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 जेना, जब से मिले नैना तुम से मिले नैना, तडप तडप दिन बिते अर जाओ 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 जेना हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 हु आपको कई चोट तो नहीं ні आई जी नहीं ठीक हूँ ये हमारी गो और घाओं में नंय लोग को देखते रहे हैं कि भड़ग जाती है लगता है मैं ही आपकी बासुरी की दीवानी नहीं, जानवर भी है, आपकी बासुरी में कमाल का जादू है जादू तो आपकी आवाज में जी, आपका गाना सुनकर मुझे ऐसा लगा, जैसे कि मेरी बांसरी को एक नया सुर मिल गया हो, एक नई सिंदगी मिल गया हो जिंदगी तो आपने मुझे दी है, दूसरी बार जान बचाहिए आपने मेरी अजी ये तो भगवान जी ने हम दोनों को दुबारा मिलने का भाना बनाय था जी वैसे मैं आपका नाम तो जान गया था राधा लेकिन आप आई कहां से हैं और ठेरी कहां हैं ये तुम्हें पूछने ही भूल गया था मुझे तो आपका नाम भी नहीं पता तो लीजिये जी नाम पता ठीकाना सभी बता देते हैं पाड़ी के नीचे छोटा सा गर है गॉला हूँ नाम है श्याम श्याम जर्ण पुराने अधरे का है मगर जो है तो है वैसे आपका नाम भी तो राधा है राधा श्याम चांती है सारी रात आपी का चेहरा मेरी आखों के सामने कुंगता है मैं सोच में पढ़ गया कि अगर आप नहीं मिली तो अरे आपने तो अभी तक नहीं बताया कि आप ठहरी का है ठाकुर अजीद सिंग के बंगले में ठाकुर अजीद सिंग के बंगले में क्यों? क्या हुआ? मेरी मा कहती है, कि उस घर की तरफ से आने वाली हवा में सास लेना तक गुना है अमीरों के दिल पत्थरों के होते हैं ना और आप? मैं? मैं? नौकरी करती है जी? हाँ आप तो बहुत हिम्मत वाली हैं जो उस चलात क्या नौकरी करती है पेट के लिए करना परता है मैं समझ सकता हूँ, मजबूरी है अरे मैं तो भूल गया मुझे तो शेहर जाना है मुन्ना के साथ दूद का हिसाब करना है फिर मिलेंगे आप कल हमारे बंगले पर दूद देने आएंगे दूद और उस बंगले पर? यह नि हो सकता मगर आप वाहें तो आई बिना रहेंगे सकता तो कल सुबह आपका इंतजार करूँगी मैं विद्या अरे रादा अरे हुआ क्या बताओ तो सही जब रादा और श्याम मिलते हैं तो क्या होता है ओ तो उसका नाम श्याम है मर गया है क्या मतलब? देख रादा वो श्याम तो भगवान थी और ये श्याम एक काउं का ममूली सा लड़का और तुम वो रादा नहीं है तो है ठाकुर अजी सिंग की बेटी उनके प्यार के तो मंदिर बन गये थे और तेरे प्यार का क्या अंजाम होगा ये सोचकर भी मुझे बहुत डल लग रादा दिल सोचता नहीं सिर्फ कता है बिंदिया पता नहीं कब सुबह होगी ये मुर्गे भी बड़े आलसी हो गए दिन चड़ी तक सोते रहते है शुक्रिया मुर्गा मिया शुक्रिया इस अब कहा हो रहा है साम भया कहा हो रहा है आज अब मुर्गा बोला ही नहीं और बतल उठाकर चलिये मुर्गे ने कब की भाग दे दी इतनी रात को मुर्गा बोला मैं बोला इस दी वीशाम भया ओ तोताराम आज सुरुष निकल में इतनी तेरी क्यों हो रही है अरे राधा आज तुम इतनी चल्दी उठकर क्या कर रही हो आज दूथ मैं लोगी हाँ दूथ और तुम लोगी हाँ तो सोजा भी जानती है सुभा के इंतिसार करते करते मैं सारी रात सोई नहीं अच्छा अब समझी आज कहीं दूथ लेकर वो आने वाला है क्या ओ बिंदिया इसे कहते है प्रेम रूख चल्द हट वो आ गया तो उठा नहीं हाँ मैं कह देती हूँ सोजा हां हां बिलकुल नहीं उठूंगी चाय भी तुम ही बना कि लाना माल किंजर ठहरी नमस्तर जी तुमने आने में इतने देर क्यों की मैंने आने में देर नहीं की जी वो तो सूरत नहीं निकलने में देर कर दी मैं तो मैं तो सारी रात सवेरे कहीं इंतुशार कर रहा था साच मेरा भी तो यही हाल था मैं सारी रात कहा सो पाई दूद लेंगी न हाँ दो कर तीज़र का बए्राइ मेर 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 यू कर कर दो कर दो कर दो कर सुल बस नहीं और मालकिन जी नमस्ते जी ये सब क्या हो रहा है दोनों के बर्तन खाली और दूद्री गंगा बह रही है जी वो इनका कोई कसूर नहीं जी गलती सारी मेरी है मगर अब हम चाय कहां से पिएंगे मेला जी चाय नहीं दूद्र देखें आप इने डाटियों का मत ठीके जल्दी जाओ और दूद्र लेके आओ जी बस गया और आया जाथा ये दूद्र जाया नहीं गया तुम दोनों की प्रेम कहनी कितनी गहरी है आज इस दूद्र ने बता दिया सारा दूद्र पिल्ली पी गई पी गई अरी सब कहा हो रहा है कहा हो रहा है भगवन अरी ता सारा दूद्र बिल्ली कैसे पी सका था है मोटी बिल्ली थी ना बहुत मोटी हाँ और भूकी भी कहीं तुमने रहम खाकर उससारा दूद्र नहीं पिला दिया अब जाता भी है पुलीस की तरह पूछताच करता रहेगा मुझे जल्दी से दूद्र ले जाना है वो लोग नराज हो जाएंगे ठीक है दूद्र लेकर इस बार हम जाएंगे भई यह बंबी तो देखें कि वह कौनसी बिल्ली यह कैसी बिल्ली है जिससे हमारा दूद्र पिने की दुर्ट की ने ने दूद्र महीं ले जाऊंगा दूद निकालते निकालते हमार उंगलिया दर्स करती है, तुम्हारा क्या है, तुम तो आराम से बासरी बजाते रहते हो, ना जाने किन-किन गोपियों को रिजाते रहते हो, हमारी मैनद बिल्ली पी जाए, ये हमें गवारा नहीं, तु तो हमी ले जाएगे लेखता हूं तु कैसे ले जाएगा, मैं ले जाओंगा, तु नहीं जाएगा. क्यों, मैं क्यों नहीं जासकता मा? तुझको मैंने पहले ही कह दिया है कि तुझे वहाँ जाने की कोई जरुरत नहीं है और फिर गंगा की तबियत भी खराब हो गई है, उसके दिन पुरे हो गए है, पहला बच्चा है, तकलिफ भी जादा हो सकती है तुझे उसे डॉक्टर के यहां ले जाना है लेकिन वो तो लॉटकर भी ले जा सकता हूँ न मैंने तुझे कह दिया न कि तु नहीं जाएगा मैं जाओंगा, मैं जाओंगा चुप बढ़ाया, मैं जाओंगा, मैं जाओंगा मुन्ना जाओगा आज हमें बिल्ली देख आने दो शाम भाया, तुम कल चले जाना अरे रादा जी आप यहां मैं तुम्हारे कब से इंसिजार कर रही हूँ, तुम फिर दूदेने क्यों ने आई कल वो क्या है राजी, कल मा ने बहुत जरूरी काम से बाहर बे दिया था मुझे अरे, तुम्हारे आखे तो लाल है, वो तो कल राद में सो है नहीं न, जो हाल मेरा, वही हाल इसका भी, दूद, हाँ दूद की तरफ ध्यान देना, कहीं जमीर पे नहीं गिडाना बरतन भड़ गया है, अच्छा मैं चलता हूँ आज इतनी जल्दी है क्या आज मुझे घर जल्दी से पहुचना है, मेरी गंगा को बच्चा होने वाला है न बच्चा होने वाला है? हाँ, गल रात उसके पेट में बहुत दर्द हो रहा था, इसलिए तो मैं रात में सोया नहीं क्या? पहला बच्चा होता है न, तो बड़ी परिशानी होती है जी तो क्या ये शादी शुदा है? अच्छा, मैं चलता हूँ अच्छा अच्छा, अच्छा थोड़ा सा भी दूद गिरना तो मालकिन की डांट पड़ेगी क्या हुआ? श्याम जी दूद देकर जल्दी चले गए क्या? ना मतलो सो की बात का अच्छा अच्छा रादा जी रादा जी रादा अच्छा अरे आप यहां पर बैठी हुई है कहां कहां तो नहीं रूना है मैंने आपको आप क्या लेने आया हुँ यहां? यह आपको यह मिठाई का डबबा देने आया हूँ जाती है, गंगा मा बन गई है आज तो मैं बहुत खुशू हाँ, पाप बने की खुशी तो होती होगी ना अब गंगा का बच्चा मेरी बच्चा तो हुआ ना लीजे, बिठाई खाईए जब गंगा से प्यार करते थे तो मुझे धोखा देने की क्या जरूती घंगा ही नहीं जी मैं तो यशोदा, तुल्सी, जानकी, जमुना सभी से प्यार करता हूँ और जानती है आप, वो सब भी मेरी बास्री की उतनी दिवानी है इतनी है अब ये बास्री मैं तुमारे पास नहीं रहने दूंगी नहीं तुम इसे बजा सको और ने किसी को दोका दे सको अरे, ये क्या कर रही है आप अगर मैंने बास्री नहीं बजाई तो यशोदा, तुल्सी, जानकी, कोई दूद नहीं देगी दूद? किसकी बात कर रहे हो तुम अपनी गायों की, आप क्या समझी मैं समझी मैं समझी ओ ण्हण हाएम श्याण श्याप श्याण बाज बाजब भी खमापा! लुआ हााााााााााा! जाज बाज जफ़े खिरह लुआ ऑजशे! लुआ हाााााााााा! सवे जयू! करिया... हुआ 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 है जीवानी दीवानी दीवाना तेरा हुआ है जब से तु दिन में समानी जब से तु दिन में समानी जीवानी दीवानी तेरी हो गए जीवानी दीवानी तेरी हो गए आए तेरी बाम में आए से जीवानी तेरी बाम में आए से जीवानी तेरा हुआ है कर दो कर दो जब से मिली तू तेरे सिवा मुझे कुछ भी रहा नहीं आद तेरे सिवा मुझे कुछ भी रहा नहीं आद तेरी ही आदो में अब तो ठले दिन राव चाहत मेरी तो राहत मेरी तो किसमत मेरी है तू ओ जलो से जिसके सपने सजाओ सपना वही है तू सजरी सजरी दिवानी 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 तेरी हो गई दिवानी दिवानी तेरा सो गया आई तेरी माह में आए जब से तुझी में समाए द najleग चैडला जिवा खिछादी बल्बार मञवे तू फुझ साथ सफ़ कर दो कर दो कर दो कर दो जो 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 आ गूख भाइख भ कर फजल्त था कर दो परसी के जो ने सासा पिमेरी लिच गैच प्यारिक अना बनसी के जो ने सास पिमेरी लिखे मैं प्यार कराओ ऐसा लगे मुझे राधा है तू अही मैं हूँ तेरा वही शाम कान हो मेरा तू राधा तेरी मैं जीवन है तेरे नाम तेरे लिए दुनिया में आया दुनिया से क्या है काम सजेना दीवानी दीवानी दीवाना तेरा हो गया दीवानी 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 तेरी हो गई जब से तुस्री में समना है आई तेरी बाहों में आई जब से तुस्री में समना है आई तेरी बाहों में आई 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 मैंने तुझे कहा था ना कहा था कि नहीं कि उस कोठी की तरफ से आती हुई हवा में साथ लेना भी खतरनाक है लेकर मा मैं उससे प्यार करता हूं मा प्यार? तुने अभी देखा ही क्या है तु समझता है फूलों की डाली है प्यार? मैंने देखा है तलवार की धार है प्यार मौत है प्यार लहु लोहान हो जाएगा मिट जाएगा भूल जाओ उसे लेकिन वो तो मेरी जिंदगी है मा पागल है तु हवेलियों की सीड़ियां जब भी जोपड़ों में उतरती हैं तो उन्हें बरबाद कर देती हैं हवेलियों ने कभी किसी को ठोकर के सिवा कुछ नहीं दिया मा वो हवेली में जरूर रहती है बगर हवेली वाली नहीं है तो फिर कौन है? हमारे जैसी है मा करीब नौकरानी नौकरी करके पेट पालते है उसका इस दुनिया में कोही नहीं है मा कोही नहीं है हाँ मा वो मेरी हजी है मेरी खुशी है मेरा सब कुछ है अगर वो तेरी सब कुछ है तो इस तरह चोरी-चोरी क्यों मिलता है उससे उससे यहा ला मैं भी तो देखू कि जिसको मैंने जनम दिया है उसकी जिन्दगी कौन है मा, ओ मा तुम रुक क्यों गे, बजाओ न मैं बजाता कब था, मैं तो तुम्हें पुकारता था तुम आ गई, अब बजाले की शरुरत नहीं चाओ, तुम जब भी बांसरी बजाते हो तो ऐसा लगता है जैसे हवा की पन्नों पर तुम्हारी पांसरी की सुर। मुझे प्रेम पत्र लिख रहे हो और प्रेम पत्र का एक एक लावस मुझे अपनी तरफ खीच रहा हो बुला रहा हो जैसे, जैसे कह रहा हो जाओ, जाके मिलो अपनी शाम से राधा बापा गंदी नाली के खेड़े हमारी बेड़ी के तरफ आँख उटाकर देखने वाला जिन्दा नहीं रह सकता लगता है शाम मेरा इंतिजार करके चला गया पिपिया क्या हुआ रहा था तो अभी सोकर उठी है क्या आज मैंने बहुत पुरा सपन देखा सपना उपर से मैं देरी तक सोती रही और वो आगे भी चला गया तो फिकर क्यों करती है मेरी गुडिया दिन भर उसकी जुदाई में थड़पेगी तभी तो शाम जी से शाम को मिलने का मज़ा आएगा ना अरे बिंदिया ये बिंदिया नहीं राधा बेवी हैं राधा बेवी उस दिन आपने हमें बेवा कूब बना गया अब नहीं बना सकती है पहले अपने मुँपे ताला लगा हम उपर तो ताला लग जाएगा राधा बेवी लेकिन आखे तो खुली रहेंगे क्योजी बिल्कुल जी बिल्कुल मैं जाओंगी बाहर और अकेली जाओंगी बेवी आप अकेली बाहर नहीं जा सकती क्योंकि आप आगे आगे और हम पीछे पीछे क्योंची बिलकुल जी, बिलकुल मैं क्या करूँ ठीक है फिर मैं अपने बेडरूम में ही जाती हूँ अहाँ बेबी अपने बेड्रूम के पिछले दरवाजे से भागने की कोशिश मत करना क्योंकि हमने वहां पहले ही ताला लगा दिया है मुझे मालूम है दी आच्छा अरे एक बार फस गए बार बार नहीं फसेंगे क्योंकि हमें और बेकुफ बनाने वाला अभी तक पैदा ही नहीं हुआ है क्यों जी पिलकुल जी पिलकुल बताओ बिजिया अरे बिट्व क्या हुआ है सभाज के इधर बैशो क्या हुआ क्या हुआ जहां यहां यहां तुम बिलकुल विक्रमत करो मुझे नस पकड़नी आते मैं अभी ठीक कर देता हूँ अरे तू खड़ा खड़ा मुझे बेख रहा है जाके डॉक्टर को बुला जा एक मिनट दर्ब कहा हो रहा है यहां अरे यहां थाला तू अभी तक यहीं खड़ा अरे जल्दी से डॉक्टर को लेका जा कजी जा तोला ओपर तोला ओपर वही रुक्ता तु आपी तक यही है डोक्टर साब को मुलाने नहीं गया मैंने सुचा उत्ती दूर जाने की क्या से जरते है इसलिए डोक्टर साब को यही से फोन कर दिया उसका पैर छोड़, डोक्टर साब आ रहे तुम बाहर जाने की जूरत की दूक करने के कि जूरत नहीं है मैं बिल्कुल ठीक हूँ अरे ये तो बिल्कुल ठीक हो गई देखा मैंने कहा था न मैं नस पकड़ सकता हूँ इसलिए मैंने बिंदिया की नस पकड़ी और वो बिल्कुल ठीक हो गई चुपकर, हमें आप बिंदिया की नस के लिए नहीं, राधा बेबी की देख भाल के लिए भेजा है, चलो बाबे, मर गई च्याओ, हाथ को दगाओ मुझा नाराज हो, लेकिन तुम मेरे मजबूरी क्या जानो, मजबूर तो हम भी थे, मा ने तो उस बंगली की तरफ जाने से ही वना किया था, लेकिन हम, दिवानों की तरफ आपको एक नसर देखने के लिए, हर रोज सुभा दूद लेकर आते रहे, और आज, आज जब मैने मा से वा हाने, आज़ो, बिलकुल, जल्दी भागु, बन जबक नकाट लेंगी, भागु चलो इस कंबन ले चुक जाए ये क्या क्या तुम्हें अगर मद माखिया तो बड़ा कमारती तो तुम इनने तो कहा था कि तुम्हें मेरी परवा नहीं अच्छा हम दोनों कंबल में बाहर मद मखी का डर बचेंगे कब तक दोनों चुक कर कंबल के अंदर कंबल ना हटो मुझे लगेता है डर बचेंगे कब तक दोनों चुक कर कंबल के अंदर कंबल ना हटो मुझे लगेता है डर बचेंगे कब तक दोनों चुक कर कंबल के अंदर दम पिकाए जहर लाएगा क्या असर ये हमें क्या फ़र ना बाबा छोड़ शरारत कोई जतन तो कर कुछ ना आज हो जाए कुछ ना आज हो जाए कंबल ना हटाओ मुझे लगीता है डर बचेंगे कब तक दोनों चुक कर कंबल के अंदर क्या आज हो जाएगा के अंदर एंदर एंदर सबस्टार एंदर सबस्टार एंदर सबस्टार एंदर जोड़ तुझे इस पार्च में उस पार्च लीजाओ लव लेटर लिखकर मैं तुझको वापस बुलवाओं छोड़ तुझे इस पार्च में उसकार चली जाओ लव लेटर लिखकर मैं तुझको वापस बुलवाओं लव लेटर पाकर बीजो मैं लोट ना हूँ आख का दर्या ढूब के मैं उस पार्च लाओं शोलवी नुब कर खो गया तू अगर मैं तुझा ओगी मल ना बाबा ना ऐसी बाते तू ना कर तेरी बाहों में आकर मुझे को अब किसका है डर कर दो कर गden स्सक्ड़्स कर दो में राबा बाग्स थाई पता है, थाई शाग झालने को असके साहँ था, चाहँ था, तुम दोनों को मैंने उसके साथ भेजा कियो था? जबाब दो, और तुम यही देपाल करती हो तुम उसकी जी, बो मैं, जी क्या मैं मैं करया हूँ, बोलो कहा रादा अगर मेरी पिटिया सही सलामत वापस नहीं आई, तो तुम मैं इसो कोई नहीं बचोगे अब खड़े कियो, जाओ ढूने हो से जी मरता हूँ एसे क्या देख रहे हो? तुम उस जंगली भिलनी की मूर्ती जैसी लग रही हो भिलनी? यह भिलनी नहीं, पारुती जी तुम्हे कैसे मालू? अरे बाबा, साथ में शंकर जी जो है तुम्हे मालूम है? पारवती जी ने भिलनी का रूप क्यों धारण किया? हाँ, दोनों बारिश में हमारी तरफ भीगे होंगे और इसी गुफावे आकर जिपने होंगे अरे नहीं उन्होंने तो प्रेम के कारण किया था प्रेम के कारण? शंकर थे फक्कर और पारवती पारवती पारवत राज की बेटी उनके पिता को ये रिष्टा मंजू नहीं था और उन्होंने शिप जी का बहुत अपमान किया पारवती को लगा कि अगर वो अपने असली रुप में गई तो शिप उन्हें पासम कर देंगे इसलिए उन्होंने अपना पेश बदल कर फेलनी का रुपतारण किया इससे प्यार किया उसी से जूट बोला ये तो थोका हुआ बहादू से तुम अंदर जाओ नहीं पहले तुम अंदर जाओ मैं कहता हूँ तुम अंदर जाओ जली जाओ पुझा दो क्यों ठीक है तो लो चलते हैं ठीक है खबरदार खबरदार कैसे बंदुख क्योंकि यहां पर भूत पिशाच रहते हैं तुमुझे दरा रहा ने ने मैं दराने रहता मैं तो आओ मशाल जल्दी मशाल लेकर अंदर आओ आजाओ आजाओ डनी की कोई बात ने आजाओ अंदर जल्दी आओ तुम लोग मेरे साथ आओ नाई मैं इतर अकेला क्यों जाओ क्योंकि तेरा नाम शेर सिंग है इसलिए तुम लोग उस तरफ जाओ साथ नाद दोनो होंगे हाँ क्योंकि एसलिए शेटी लग शक्कर हो हाँ हाँ मैंने एक बार आपके रिष्टेदार को दूद पिलाया था इसलिए मुझे मुझे मत कातना हाँ लेकिर उसमें भी इसलिए पानी मिला दिया था खुलना मत इतना याद रखना अजाई क्यों बोलता है हाँ पीजाने जोड़ा अरो जुचलना अरो जुचलना अरो जुचलना तैंक्यू बगवान यह क्या तमाशा है तुमने उन्हें बताये क्यों नहीं कि तुम्हें आओ अगर वो आज तुम्हें मेरे साथ देख लेते न तो मैं तुम्हें से कल्दा मिलबाती समझे इसलिए मुझे अमीरों से नफ्रत है समस्ते है काम करने वाले को खरीदी लिया आज तुम्हें घर ले जाना था मासे मिलाने के लिए और यह मुसीबत आ गई अब ले जाओंगा तो देरी हो जाएगी और तुम्हें वहार डांट पड़ेगी ऐसा करो तुम अपने कपड़े बदलनो मैं तुम्हें घर चुड़ाता पपा शाम को किसी तरह से यहां से भीशना होगा और उसे अस्यत का पता चाल जाएगा शाम अब समझाओ हाँ क्यों किसी का डर है क्या डर की बात भी किसी ने देख रहा तो तो क्या समझेंगे यही न कि घर की नौकरानी किसी लड़के से मिलने गई थी क्या किसी नौकरानी को प्यार करने का हख नहीं क्या डौकरी करने का यह मतलब नहीं कि हाथ के साथ-साथ दिल पर भी हुकुमत हो उनकी सरकार सरकार बेवी आ गई अब सुम्दर जाओ हाँ ठीक है लेकिन राणा पापा पापा थोड़ी और देर करती तो यहां लोगों की लाशें बिच जाती कहां गई थी पापा मैं भार की खुलियावा में घुमने गई थी वह भी अकेली खांदानी उसनों को भूल गई और यह क्या गुलिया बना रख है तुमने किस तरह के कपड़े हैं यह अजादी का मतलब मनमानी नहीं होता बीटी यह कौन है पापा यह ना होते तो मैं घन ना पहुंच पाती कंबल देके बचाया है इन्होंने मुझे कंबल हाँ वो मधुमख्य पेची बढ़ गई थी ना पापा मेरे मधुमख्य तुम्हे काटा तो नहीं मेरे मधुमख्य अतनी जहरेली नहीं होती ठाकोर साब जितने की इंसान होते हैं शहद दिखाकर किसी को करीब लाते हैं और फिर डंक मारते हैं बहुत खुब इतनी कम उम्र में बहुत तजर्बा पालिया है तुमने मगर हमारी बेटी ने भार की दुनिया देखी नहीं है फूलों के सेज पर रखाए हमने इसे कांटों पर पाउ रखने से कांटे जुपते हैं यह इसे पता नहीं मगर जो कुछ भी तुमने आज किया है इनाम के अपतार हो तुम यह लो नहीं ठाकुर साब हमारे आके पत्थर भी इतने मैमान नवाज हैं कि आपकी ठोकर खालेंगे फिर भी अपना पानी देखर आपकी प्यास जरूर बजाएंगे अगर वही प्यास बुजाने वाला पत्थर अगर रास्ते की रुकाउट बन जाए तो उसे ठोकर मारकर हटाना पड़ता है मैं तुम्हारे ऐसानों के बोज़ के तरह दबना नहीं चाहता रख लो यह रुप्य मैंने कोई ऐसान नहीं किया ठाकुर साब मैंने तो सिर्फ इंसानियत जिदाई थी और इंसानियत की मैं कोई कीमत नहीं लेता हाँ इन रुप्यों से इनके लिए एक कंबल जरूर खरी दीजेगा ताकि फिर कभी मत वक्या सदाएं तो खाम आएगा शाम शाम क्या हो गया है तुझे हाँ तु बोलता क्यों नहीं बोलना सुबह सुबह तो कितना खुश गया था कि राधा को लेकर आऊंगा मुझसे मिलवाऊंगा और फिर ये क्या हो गया चनक राधा ठीक तो है न उसका नाम मतलो माम क्यों क्या हुआ आज तक मेरी मुपत का नाम था राधा आज से मेरी नफरत का नाम है राधा तो फिर मैं क्या करो बिंदिया मैं क्या करूँ मैं जानती हूँ उस पर क्या बीथ रही होगी। उसका एक-एक आंसु मेरे आखों में जल रहा है, बिंदिया, जल रहा है। कल तक रुख जा रहा था। सिर्फ कल तक। कल थाकू साब बाहर जाने वाले हैं। उनके जाते ही तो अपने शाम से मिलने चली जाना। और उनके लोटने तक वापस आ जाना। कल तो बहुत दूर है, बिंदिया। मेरे लिए तो एक-एक भल, एक यूग की तरह बीत रहा है। नजाने कल तक कितने यूग भी जाएंगे। और मेरा शाम, मेरा शाम मुझसे इतना दूर चला जाएगा कि शायद में उसे पहाना जुकू। नहीं, राधा, नहीं। अगर तुम्हारा प्यार सच्चा है, तो तुम्हारा शाम तुमसे कभी दूर नहीं जा सकता। हाँ। राधा, ज़र जल्दी आना। जब तक तु नहीं आएगी, मेरी सांसे अटकी रहेंगी। और अगर ठाकुर साबको पता चल गया, तो वो मेरी खाल के चुआ लेंगे। तो चिंदा मत कर दिन्या, मैं बस गई, और आई। अच्छा, प्राधा कोने तुम। मीमा, भंडी भोड। आज में तो हूँ मैं हलकट, मगर काम का हूँ। के सन भगवान दम अटकी फोड़ते थे। मगर मैं खोब बढ़ियां भोड़ता हूँ। बयाना ठीके। सब्जी। इसमा में थे दाए। आज में खुरूते थे। जिए से आए। के आए। मुली जूआ जूआ ड् honest मेले घरनी कह कोश्टें कालाd कुपे, कुपे! कॉपे, कॉफे कॉपे, कॉपे कॉपे, कॉऴे कॉपे कॉपे, कॉपे चोड़ देने, दूसरों का शिकार चीनना ठीक नहीं है ठाकर, चलाए आपसे, मैंने अब तक सिर्फ खुखार जानवरों का शिकार किया है, लेकिन मेरे महल की दीवार पर लगे हुए जानवनों के सरों के बीच भी, तेरे गंदे सर के लिए जगा नहीं, ओ ठाकर, तो जानत तो किससे दुश्मनी ले रहा है, वहीं मा नाम है मैं रहा है ने, शेर सिंग, ये हमारा शिकार है जगादो हकड़ी शुक्रिया ठाकर रामबर सिक, आपने हमारा काम आसान कर दिया, वरना ये हमारे हाथ ना आता है इस पर कई लोगों के कतल का इल्जाम है, कई नहीं वारा कतल किये मैंने, बयाना लेके अब तेरमा कतल तेरा होगा ठाकर, तेरी तेरवी पर ना होगा लेके लो इसे मैं तुझे छोड़ो आने, ठाकर, तुझे छोड़ो आने मस्यात दुष्मनी लेके, तुने बहुत बना किया, ठाकर आज अगर आप वक्ते ना दे तो ना जाने क्या हो चाता, मेरी जान बजाने का शुक्रिया आप इतनी रात कई कहा जा रही थी? वो मेरी सहली की तवित खराब थी, उसी से मिलने चारी थी मैं आईये, मैं आपको छोड़ देता सुनिये, वहां तक गारी नहीं जाती वैसे भी आपने जो कुछ खिया है, उसी का अहसान नहीं चुका पाँगी मैं अच्छा ठाकुर साब, आज तक आपको किसी लड़की की तरफ देखती नहीं देखा और आज के बाद हमें किसी लड़की की तरफ देखते हैं, देखोगी भी नहीं ऐसी भी क्या बात हो गई हुजूर उसके चेहरे की चमक देखी शीर सिंग, यैसे तराशा हुआ हीरा हो आज मेरी आखों ने हीरा चाट लिया शीर सिंग, अब उस चेहरे के अलावा, हर चेहरे के लिए मेरी आखे अंधी हो चुकी है हुजूर का दिल अगए उस लड़की पे इतना ही आ गया है, तो कहिए तो उठाला है चीना ठाको रंबर सिंग की फितरत नहीं, जितना उसकी आदत है श्याम गरीबों के दर्वाजों की किस्पत में ऐसे अमीर मेवान नहीं होते मुन्ना, जरब पूछे तो इने क्या चाहिए श्याम फरमाइए और कोई जूट बाकी रागया हो ना, तो उसे भी उगल दीजे मेरे सीने में अब भी कुछ चका बाकी है ऐसा मत को श्याम, ऐसा मत को, वहना मैं मर जाओंगी मेरे इन आखों में देखो क्या वाथ में जूट और फरेब नजर आते हैं मेरे इन आशों में देखो, मत लो मेरा नाम वरनों तुम्हारी जुबान बचड़कर इतना मेला हो जाएगा कि मेरे इस्तमाल के लाइक नहीं रहेगा श्याम मर गया श्याम तो तुम ही रादा हो अब तुम दोनों की भलाई इसी में है कि तुम इसे बख्षतो और इसकी जिन्दगी से चली जाओ क्योंकि इसके पास तुम्हें देने के लिए नफरत के सिवा और कुछ नहीं है मेरे तुकड़े कर दीजिए मगर असा मत कही माजी मत कहो मुझे मा मेरे बेटे को बरबात करके मुझे मा कहने का तुझे कोई हक नहीं है निकल जाए यांसे मैं नहीं जाओगी आखर मेरा ही बेटा मिला तुझे कहलने के लिए क्या बेगारा था उसने तेरा क्यों दोकदिय तुने उसको यह मैं शाब कोगरती हुआ माजी मैंने शाब क्या खोबे, अमीरों के लिए इतनी नफ्रत देगी थी, कि मैं अपने प्यार के लिए डार गए मैं शाब को नहीं खोड़ा चाहती दिमाजी, इसे दे कीमत पर नहीं, शाब को पाने के लिए मैंने जूट बोला भागवान शिव को पाने के लिए पारविती ने भी तो जूट बोलकर भिली का रुपधारण किया था, मुझे क्या बता था जिसको पाने के लिए जूट बोला, वही जूट, बाद मुझे जिए लेगा श्याम बया, श्याम बया, श्याम बया, राधा का प्यार सच्चा है, श्याम बया माजीट, माजीट, राधा को अपना लो माजीट, राधा को अपना लो इसके आखों में प्यार तो मैं भी देख रही हूँ, लेकिन लेकिन ठाकुराजीत सिंग की बेटी है ये कैसे बोल जाओ ठाकुराजीत सिंग की बेटी हूँ कि ये मेरा कसूर है माजी कसूर नहीं है हाँ तेरी बदनसी भी जरूर है क्योंकि ठाकुराजीत सिंग ये रिष्टा कभी नहीं मानेंगे मैं उन्हें मनाऊंगी माजी मैं इस घर की बहु बन के रोंगी यह इतना असाल नहीं है तेरे पापा के पास बहुत ताकत है मेरे पास प्यार की ताकत है शाम के प्याने मुझे वो ताकती है जब तुमने पाहड से टकरानी की ठानी ये लिया है तो मैं क्या कहूँ बस बगवाल से इतनी प्रार्थना जरूर करूंगे कि वो तुम दोनों के प्यार को सफल करे राधा शाम रादेश्या, रादेश्या हैंके तो ताराम जी, आपने मुझे मेरा शाम भापस दिया है मैं आपको अपने साथ ले जाओंगी, चलेंगे न मेरे साथ माजी से पूचा, माजी इनको ले जाओ अपने साथ क्यों नहीं, जा लेके जाओ राधेश्या पापा, आप? कल सवेरे ही तुम मेरे साथ वापस जा रही हो कल? हाँ, कल लेकिन पापा, यहाँ है तो कुछी दिन हुए है मैं कुछ दिन और यहां रहना चाहती हूँ हमने तुम्हारी राय नहीं पूछी तैयारी करो, सुबाद जलतने करना है राम-राम, काका राम-राम, भाहिया, कहा जा रहे हो? दूद देने जा रहो जी अब तो कोई ज़रूत ने दूद की क्यो? वह सब तो शहर चले गए वह सब तो ङुँ प्रिंग वह सब टुँ ये लोग दिल को लगा के ऐसे कहां हो गई लोग दो दिन ये सपने दिखाके गुम्यों कहां हो गई तुम ये लोग दिल को लगा के आसे कहां हो गई लोग दो दिन ये सपने दिखाके गुम्यों कहां हो गई तुम आसे तु नहीं तो जिन्द ही उदास है आज भी अरूरी वो मिलन की आस है हर बड़ी नजर को बस तेरी दलाश रहे जब से मिले मैंना तुझ से मिले मैंना तडप तडप तिन बिते और जागी जागी रेना सजनी, सजनी सजनी, सजनी कहां जा रहा है तु राधा से मिलने तु कब तक उसके गब में खुलता रहेगा बेटा अपनी सुरत देखिए आइने में मेरा आइना तो राधा की आँखे थी माँ हो सकता है कि उन आइनों में और कोई अपनी सुरत देख रहा हो या फिर वो आखे, किसी हवैली की खिर्की से किसी और के लोटने की रहा देख रही हो नहीं माँ नहीं, ऐसा मत कहो, ऐसा नहीं हो सकता उसने तो तुमने भी रादा की आखों के देखा था ना एक बेटे की आखे दोका खा सकती है लेकिन एक माँ की आखे दोका नहीं खा सकती है सच सच बताओ माँ, उसने तुमने रादा के आखों में क्या दिखा था सच सच बोलो माँ, तुम्हें मेरी कसा था मुझे जाने दो माँ नहीं बेटा, मुझे बहुत डर लग रहा है बेटा तु अचीत सिंग को नहीं जानता वो कुछ भी करवा सकता है, वो तुझे ठाको रजीत सिंग मुझे रादा के साथ जीने नहीं देंगे और रादा के मिना मैं जीना नहीं चाहता मेरी तो दोनों तरब मौत है माँ तुन्हे ठीकी कहता माँ प्यार मौत है, प्यार तलवार की धार है लेकिन रादा मेरे सामने है और रादा सामने हो तो दलवार की धार भी फूलों की डाली है अब तो मैं रादा को लेकर याओंगा मा रादा को लेकर याओंगा शाम भया मुन्ना, मा का ख्यान रखना रादा क्यों इतनी बेचांसी घूम रही हो श्याम की कोई ख़बर नहीं आई बिंदिया मेरा दिल, मेरा दिल घबरा रहा है पगली, ये तुने क्या रोग लगा लिया है मुझ पर तो पहरे है अगर बहुत अख़त लिख सकता था घंबया जांबया जांबया wis बτα कर् なरों यजियाा रादा! ना रहे हो शाव शाव रादा शाव मेरी रादा रादा I love you, शाव I love you शाव मुझे बहुट कर लग रहा है किसका डर? अपने पापा का वो हमे कभी एक नहीं होने देगी शाव तुम मुझे इतनी दोने चलो जहानका साय तक ना पहुच पाए अपना शक्त तो मजे उसे दिन हो गया था जब तो मेरी बेटी को छोड़ने आये थे छोड़ दो मेरी बेटी का हाथ नहीं ठागुर साब यहाथ आप कोई नहीं छोड़ा सकता फार को शाव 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 वहा शाव मेरे मेरे शाव को शाव शाव बेटो बढ़ बेट अगर मेरे शाव को कुझू जो गये अगर आपने राधा पर हाथ उठाया, तो मुझसे कुस दाखी हो जाएगी रामजादे, मेरी बेटी का हाथ पकड़ता है और मुझे तमकी देता है अभी तक तो सिर्फ हाथ ही पकड़ा था लेजिए, सिंदूर भी भड़िया, पिद्दमाओ इसे, इसके जिसम में खुन का एक कत्रा भी बाकी लाए जाओ, मेरे खुन क्यार कत्रम आपको राधा ही दिखाए देगी चागुर्शाओ, जाओ, राधा ही दिखाए देगी और अभी तो नहीं क्लिख स्वाखूर equally, तो ऩिद्धक करेंवा मेैं, सिंद्ध में कुछी ने करना. तु अभ या दिंदा है? मैं कहता हूँ दर्वाजा खोलो. मुझे राधा से मिलना है. जान की सलामती चाता है तो चला जा. छाकुर साप का हुकम है तुझे गोलियों से भून जाए. मैं कहता हूँ दर्वाजा खोलो. अरे चला जा वर्मा जा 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 बड़ाया रादा से मिल्दा डर गया साला हा मजनु है अज अरे चयन लुछ ! Radha!.. Radhaa! मैं आ गया हूँ मेरे शाब आ गया रादा शाब रादा हमने तुझे सिर्फ यह सोच कर जिंदा रखा कि तू समझ जाएगा लेकिन अब तेरा यह चलू हदकुशी की हद तक पहुंच चुका है मेरी जान तो रादा है ठाकुर साहब जब यह सलामत है तो मैं कैसे मर सकता हूँ रादा रादा मेरी पत्नी है ठाकुर साहब और मैं इसे लेने आया हूँ क्या आप हमें आशिरवाद नहीं देंगे बंकर आपने गंदी जबान यह देखिये आपके सामने ही मैंने इसकी मांग भरी थी बद्जात बद्जात चोड़ दो मुझे चोड़ दो इस बद्जात को इंस्पेक्टर और याद है वे यह सलाखों के भार जिंदा ना आने भाई मुझे जए बैसकर आपकारी मौपत नहीं मिटा सकते ताकुर साहब मुझे गिरबतार करवा गिरबारी मौपत नहीं आपको वार भीचा रेगा कोई एग नहीं कोई एग नहीं थाकुर साहब चावी तो देते जाए हुजूर यह लाए मा आओ बीटा हे मा कैसी आप बेटा यह ठाकुर अजीद सिंग है यह मेरा बेटा अंबर पाऊच हो इनके जी तरह बेटे शिकारी हम भी है शिकारी आप भी है यही तो हम ठाकुरू की शान है मैं अभी आया अच्छा बेटी अपका बेटा हमें बहुत पसंदा है अब आक्या दीजी अच्छ माँ यह यहां किस काम से आये थे शादी की तारीख टे करने माँ मैं पहले भी कितनी बार मना कर चुका हूँ तो क्या सारी उमर यूहीं जंगल जंगल भटकता फिरेगा नहीं माँ इस बार जंगल में एक हीरा मिल गया और मेरी आखोंने वो हीरा चाट लिया है कोई लड़की उसका नाम? खनदान? पता? वो मैं नहीं जानता माँ बस इतना जानता हूँ कि जिन्दगी में पहली बार कोई चीज अपनी जान से स्यादा प्यारी लगी है ठाकु रजीत सिंग की बेटी भी कुछ कम नहीं है ये देख तस्वीर मैंने कहा ना माँ मेरी आखोंने हीरा चाट लिया है अब उस चेहरे के अलावा और सभी चेहरों के लिए मेरी आखें अंधी हो चुकी है कम सकम तस्वीर पर एक निगा तो डाल लेता नहीं माँ अब कुछ नहीं देखना अब मैं क्या मूले का ठाकु रजीत सिंग के पास जाओंगी संभन का क्या? उनकी बेटी की होने वाली सास का अंबर हाँ मा ये उसी हीरे का तुगड़ा है नहीं मा ये हरकिस नहीं होगा ये कभी नहीं होगा मैं श्याम के सिवा किसे और के बारे में स्थोच भी नहीं सकती मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ माह होने के नादे पापा से मेरे खुश नहीं मांग सकती अपनी जान देकर भी तेरी खुशिया मिल जाती, तुम्हे मांग लेती लेकिन तेरी पापा, इस हवेले के मान मर्यादा रखते रखते इस हवेले के पत्थरों की तरह सक्त हो चुके है इन पर तक राकर ज़र तो फोड़ा जा सकता है कुछ मिल नहीं सकता अरे अंदर कहा खुशिया आ रही हो, कहायने ठाकर साथ, तुमसे नहीं मिल सकते क्या बात है सरकार ये अंदर आने की बहुत जिद कर रही है हमने इसे रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन मानी ही नहीं, चल बात चीए चीए, तुमर्ण जा सकते हो जी तू? हाँ मैं कस्तुरी की बहन यहां किस ले आई हो मैं यहां गड़े हुए मुर्दे उखाडने नहीं आई हूँ मैं अपने बेटे की जिद्दगी मांगने आई हूँ ठाकुर साब किस की बात कर रही है तुम मेरा शाम मेरा पिटा शाम ठाकुर साब उसे जेल से रहा करवा दीजी मैं आपके पाओ पढ़ती हूँ मैं उसे लेकर कहीं दूर चली जाओंगी आप उसे जेल से रहा करवा लीजी बेक मांगती हो उसे रहा करवा दीजी मेरा बस चले तो शामजादे को फासी के तख्ते पे लटकवा दूँ जान लेना तो आप थाकुरों का पैदाईशी हक है आपने मेरी बहन कस्तुरी को भी मरवा दिया था क्योंकि वो आपके भाई श्रीकान से बहुत प्यार करती थी आपकी दौलत, आपकी ताकट और आपकी दहशत ने मेरे बापका तो क्या, सारे गाउ का मोबंद करवा दिया था गंदी नालियो को, चांद की तमन्ना करने का हक नहीं ठाकुर सहाद try. गंदी नालियो में भी चांद का आथ उतना ही साफ होता है जितना कि गंगा में प्यार दिल की गहराईया देखता है हवेलियों की उचाईया नहीं इन हवेलियों की उचाईयों वसे ठकराने का अंजाम तुम पहली देख चुकी हूँ उसके बावजूद भी तुमने अपने बेटे को आगाह नहीं किया किया ठाकुरसार, बहुत किया, मैंने उसे समझाया कि इन हवेलियों की तरफ से आती हुई हवा में सांस लेना भी बड़ा खतरनाक होता है मैंने उसे ये भी समझाया कि हवेलियों की सीडिया जब भी छोपडों में उतरती है तो छोपडों को बरबाद कर देती है मैंने उसे अपने आचल के कोर में बान कर सारी दुनिया से चिपा कर रखा था वगर उसका नसीब उसे यही ले आया जिसका मुझे डर था तुम अच्छे तर जानती हूँ ठाकुरा जित सिंग के रास्ते में जो भी आता है मिचा दिया जाता है नहीं ठाकुर साब चली जाओ या से ठाकुर साब बदर जांग निकार दो इस से आवेले के बार नहीं ठाकुर साब एक दिन मेरे आसो तुमहरे आखों से ब्हेंगे छोड दो मुचे, छोड दो occup ठाकुरजीत सिंग शाबाश मैंने तो आज तक यही सोचा था कि कस्तूरी ने खुद खुशी की थी क्योंकि आप ने उसकी और मेरी शादी से इंकार कर दिया था आज पता चला कि मेरे भाई ने मेरी खुशी के लिए उसे रास्टे से हटा दिया एक तरफ आप की ताकत आपकी दौलत आपकी देशत और एक तरफ पिचारी कस्तूरी तुबली पतली नाजुक एक भूल जैसी उमीद है आपको उसकी जान लेने में कोई तकलीफ तो नहीं होई होगी अपने इस दुबान को लगाम तो श्रिकांत तुम होश में नहीं हो और अपने मेरे उड़ा दिये भाई साब मैं सोचता था कि मेरा भाई जिद्धी है मगरूर है चूटी शान के नशे में है मगर मैंने अपने सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरा भाई कातल भी है श्रिकांत इस खांदान के इससत को तुम छुपड़ों में खसीट रहे थे हम सिर्फ उसे बचाने के कोशिश कर रहे थे सिर्फ बचाने की कोशिश और अगर आज मैं ये पुलीस के सामने जाहिर कर दू कि कस्तूरी का कतल आप ने करवाया था तो आपके क्या इसस रह जाएगी नहीं निवद्धि आप अठी से नहीं करेंगे आप मेरे सुहाब और इस घर की इजट को सरयाम निलाम नहीं करेंगे आप मेरी मा की तरह हैं भावी आप आगया कर सकती हैं लेकन लेकिन इन्होंने मेरी जिन्दगी तो बर्बाद कर ही दए अब अपनी बेटी की जिंदगी बर्बाद करना चाहते हैं और मैं ये नहीं होने दूँगा इन्हें माफ करतो मैं इनकी तरफ से माफी मागती हूँ इन्हें माफ करतो माफी सिर्फ एक शर्थ पे मिल सकती है कि आप राधा और शाम की शादी होने देंगे राधा और शाम की खुशी में शायद मैं भी अपने घम भूल जाओं अगर यही तुमारी इच्छाए श्रीकान्त तो राधा और शाम की शादी बड़ी धून धाम से हम कराएंगे सच भाई साब हाँ श्रीकान्त मगर यह शादी हम जल्द से जल्द करना चाहते हैं और उसके लिए तुमारी मदद की जरूत है हमें तो मैं आज ही बड़ी खरीदारी के लिए दिल्ली जाना होगा जैसे आपकी इच्छा भाई साब लेकिन पहले मैं यह खुशकाबरी रादा बेठी को सुनाना चाहता हो रादा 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 कुछ मत काऊ पहले मुझे जीब भर के देख ले तो पता नहीं कितने दिलों से मेरी आखे प्यासी थी प्यास बजाने के लिए सारी जिंदगी पढ़ी है शाम जिंदगी मेरे नसीब में तो ये दो पल भी पता नहीं किसकी महरवानी अरा था शाम अब मेरे जिंदगी का हर लमा तुमारे नाम होगा ये तुम क्या कह रही हो मैं यहीं खुश खबरे देने के लिए तो आई हूँ पापा मनों की शादी के लिए मान गया सच सच रादा कई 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 मैं सपना तो नहीं देख रहा नहीं शाम पापा हमारी शादी बड़ी धुमधाम से करने का बंदबस कर रहे है काटकर ये डिजाइन हमें पसंद आया इसे छपवाईए और इसमें मैंमानों के लिस्ट है विजवादी ठाकुता पापा आव बेटी पापा पापा आप मुझे माफ कर दीजे आप तो सिर्फ उपर से सक्त हैं अंदर से तो आप वही पुरानी पापा है हम तुमारे पापा हैं बिटी हमेशा तुमारी भलाई की सूचते हैं ये सुबर सुबा कहा गई थी शाम से मिलने उसे ये कहने कि आपने हमारी शादी मन्जूर कर ली है जाने से पहले हमसे पूछ लिया होता तो तुम्हे पता चल जाता कि ये सब छूट है क्या आपने जाजा से छूट बोला हाँ शेकान को दिली भीशने के लिए मुझे ये छूट बोलना पड़ा क्योंकि वह अगर यहां रहता तो कुछ न कुछ पकेड़ा करता उसके वापस आने से पहले तुम्हारी शादी ठाकुरंबर सिंग के साथ हो चुकी होगी हम आप ऐसे नहीं कर सकते एक बेटी की जिद और शरावी भाई की इल्थ जाके आगे हम अपने आनबान मानमर्यादा को निलाम नहीं कर सकते तुम्हारी शादी ठाकुरंबर सिंग्य के साथ होगी मैं मर जाओगी लेकिन ये शादी नहीं करूंगी हमने जो कह दिया वो पत्थर की लकीर है आपकी पत्थर की लकीर मेरी किसमत की लकीर नहीं बन सकती बापा मैं भी एक ठाकुर की बेटी हूँ, मुझ में ठाकुरों का खुन है, यह मत पुर लिए आप हाँ, मैं बत्तमीज हूँ, क्योंकि मैंने आपके उक्म कोच्छलोती दी है और आप, आप तमीज वाले हैं, क्योंकि आपने हर कतब पर मुझे आसू और थमाचो की दोलब दी है इन आसू और थमाचो को ठाकुरों की दीवारों पर हभी हारों की तरफ ताक देना चाहिए थागी, एक बाप की तरही आदिली और बात उरी का सब उत्रा है यह सब पैक कर दीजे, यह देखे ठाकुर साब, हमारी दुकान का भेत्रेन कंगन है बहुत खुब्सूरत है, इसे भी पैक कर दीजे, और हाँ, वो हार ज़रा दिखाए मुझे ठाकुर साब, यह हार तो ओर्डर का है, आपके लिए दूसरा बनवा रेते हैं लगता है ठाकुर साब शादी बड़ी धुमदाम से कर रहे है, भाई एक ही तो हमारी बेटी है, राधा बेटी, उसकी शादी तो धुमदाम से करनी ही है क्या हुआ, अभी तक यह शादी का जोड़ा राधा को नहीं प्याना है यह जोड़ा नहीं, हमारी बेटी का कफ़न है, यह हमसे नहीं होगा, यह हमसे नहीं होगा रादा बेटी, दर्वाजा खोलो रादा बेटी लो बेटी, जोड़ा पहन लो मैं यह नहीं पहनुगी क्यो नहीं पहनुगी मेरी शादी हो चुकी है बाबा, अपने पत्ती के होते हुए, मैं दूसरी शादी कैसे कर सकती हूँ क्या वक्ति हो आप के सामने इस श्याम ने अपने खुर से मेरी मांग भरी थी क्या, क्या श्याब का खून, उस सिंदूर सा सस्ता है, जो अंबर सिंग के हवेली से आने वाला है जेको बेची, किसी का गंदा खून मांग में भड़ लेने से शादी नहीं होती उसके लिए अगनी के साथ फेरे लेने पड़ते हैं और तुम अच्छे तर जानती हो, हमने अंबर सिंग को पच्चन दे दिया है तुम्हारी शादी उसी के साथ हो अगर तुम्हारा ये फैसला है, तो ठीक है जेल जाकर उस हरामजारे शाम को फून डालो और उसके घर को चलाकर राक कर दो नहीं बापा, आप ऐसे नहीं कर सकते आप ऐसे नहीं कर सकते तो फिर फैसला तुम्हारे हाथ में तुम्हें शाम की जिन्दगी चाहिए या मौन रादा, शाम तू नहीं तो शाम नहीं तू नहीं तो शाम नहीं हाँ, तू ठीक कहता है रादा तो शाम की जहन है अगर मैं मर गई तो शाम में मर जाएगा हाँ, मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ तो शाम नहीं जा सकती उसे अपना हाल नहीं बता सकती मैं क्या करूँ तोटा तोटा सचन से एहना तोटा तोटा संदेशा कहेना तोटा तोटा सचन से एहना तोटा तोटा संदेशा कहेना कहना तोटा तोटा संदेशा कहना कहना तोटा तोटा संदेशा कहना साचने से घेलो कि तो को तो को तो तेन साब एलो कर दो बनगा वार दीज कर दोद। सारी उमारे अब हमको प्रहब की आग में जल कर जीना है हम चाहे या ना चाहे हम का जहर तो पीना है ना मुंकिन है अब तो जर्थ जुदाई का सहना तोता तोता सजन से कहना तोता तोता संदे सा कहना तोता तोता संदे सा कहना उव्र हमको तोता से कहना प्रोता तोता सहना जुई में अज भा कर एंदे बढ बाकिने बाकिने दोता उर्ष्ट प्राष्ट तो प्यार में तेरे मौत की हद से गुजर जाऊं। प्यार जो तेरा पाना सकूं। तो प्यार में तेरे मर जाऊं। बस जो चले तो प्यार में तेरे माद की हद से गुजर जाऊं। प्यार जो तेरा पाना सकूं। तो प्यार में तेरे मर जाऊं। मरना है आसान है मुश्कित तुझ से जुदा रहना। तोटा तोटा सजन से कहना। तोटा तोटा संदेशा कहना। कहना पिल्के मुश्किल है अब जिन्दा रहना। तोटा तोटा सजन से कहना। तोटा तोटा संदेशा कहना। कहना। तोटा तोटा मुश्किल तोटा सजन से कहसे बडिको तोटा सभू हुआ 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 है गम के काटे छुनके तेरी राहों में भूल बिचाना है ठुकरा के हर रस्म हमें तो प्यार की रस्म निभाला है एक दिन को हम में पे रहेंगे प्यार हरे इन राहों में मरना है तो मर जाएंगे कित दुझे की बाहों में गम हाया हो खुशी हमें है साथ साथ सहना हुआ हुआ हाया हुआ है आजा आजा, सजने तू हाजा, आजा, सजने तू हाजा सजने तू हाजा, सजने तू हाजा सजने तू हाजा मजनु की अगर माय तेरी तरा इसका दिवाणा होता ना तो कब का यहांसे फूर हो गया होता उस लॉंडिया के बाप की अंडी फोड के उस लॉंडिया कोई लेकर भाग जाता तेरी तरा चठिया नहीं बेचतर रहता है और ये तेरा तोता, ये भी तिरी तरह कुछ काम गनी है अबे ओ मजनु के दोस्त, लव लेटर लाने की बजाए, जेलर की जेव से, चाबिला तो हम भी तेरे मजनु के साथ फूरो जाएं, समझा? पुछ तो हम ये तो साच मजेल के चाबिले आया मजनु? अ मंगलन भगवानिशनु, अ मंगलन गड़म जजड़ा, अ मंगलन को उपते काकशाय मंगलाई तनों, अरे तोफाक घंया को बुलाईये ओम सरों मंगिनमांगे लेशिवे स्रवादसादी के स्रंहे स्रमगपे गोवी नारा ने नहोसुदी ओम बजानन भूत गणादी से युदं करते हैं बेच्ची पिच्ची, बेच्ची बासुतं को मनाश्थार कमनमावे राधा, बेच्ची अब आप दोनों फेरों के लिए खड़े हो जाएं आजा मैंटू, चल्ड़ बेच्ची बाधा आप प्रिभ बाध़ प्रव भॉ प्रप राधा बेभी, च्या हुआ राधा बेभी को? राधा, च्या हुआ? चिंता की कोई बाद ना, थकावर से चकर आगया हो, आप इद्मनान से बेठी, राधा बेठी, उचो बेठी बेठी, अगर हो सके, तो अपनी पापा को माव करते ना, माव भी किस बाद की माव, आप लोगों ने कोई कसर नहीं छोड़ी इस लाश को सजाने में, फरक इतना ही है, कि इसके चिता बर्समाद जिलेगी यह पूल नहीं मेरे अर्मान हैं, जिन से हमारी सुहाग सेच सजाई गई है, क्या आप मेरे अर्मानों को, आपके कदम चुमने का मौका नहीं देंगी, या इन फूलों से कोई गुस्ताखी हुई हो, तो हुकम कीजे, हम इन फूलों को जरूर सजा देंगे, गुस्ताखी इन फूलों से नहीं हुई ठाकुर सहाब, नेकिन गुस्ताखी आप से हो सकती है, अगर आपने हमें छुनेगी कोशिट की तो, अगर आपको छुना गुस्ताखी है, तो यह राट जिसकी मुनतजर है, वह एक गुनाह होगा, जी हाँ, वो एक गुनाह होगा अब इस गुनाह की सजा भी सुना दीचे सजा तो मुझे मिली हिट्ठा कुर्चा ये आप क्या कह रहे हैं? ये शादी मेरे मर्जी नहीं, मजबूरी थी मैं आपको अपना पती नहीं मानती नहीं, नहीं अगर ये मजाख है तो बहुत गंदा मजाख है और ऐसा मजाख मैं अपने ख्वाब में भी बड़ताश्ट नहीं कर सकता ये मजाख नहीं है, दाकुर साब नहीं मैं तन मन से किसी और को प्यार करती हूँ, किसी और को मगर अगनी को साक्षी मन कर फेरे तो अपने मेरे साथ लियत है वो फेरे कभी पुरे नहीं हुए ये अगनी साक्षी है, वो फेरे कभी पुरे नहीं हुए ये कैसा इमत्हान ले रही है मेरा आपके लिए तो ये सर्फ इंतिहान है मगर मेरे लिए मेरे लिए सजाएन मौत ये सुहार की सेज नहीं आग की सेज है चिता है मेरी ये बस, बस कीजे एक पूरी उमर ढूनने के बाद तो आप मिली थे आप से मिलने के बाद मुझे पता चला कि मैं सच में क्या ढून रहा हूं और आज जब मुझे ऐसा लगा कि मुझे सब कुछ मिल गया मेरा सब कुछ चिन गया आप पुरुश हैं ताकतवर हैं अपना हग जदा कर आप कुछ भी चीन सकते हैं वागर याद रखिएगा आपको मेरी लाश की सिवा कुछ नहीं मिलेगा चेन ना अंबर सिंग की फितरत नहीं जीतना उसकी आदत है और हम आपके भी प्यार को चीत करेंगे आपके दिल से उसका प्यार मिटा देंगे जो हमारे पीच्टी वार बनके खड़ा है नहीं! नहीं! यह नियुसकता राजा मेरी है, मेरी रहेंगी आपके आपको संभालो श्याम क्योंकि तुम आपी बहुत कमजोर हो यह तो अच्छा हुआ कि मौके पर मैं वहां पहुच गई वहना पुलिस की गोली के लगने के बाद तुम्हारी जान का बचना बहुत मुश्किल था क्यों बचाया मुझे? क्यों बचाया? सिर्फ यही बताने के लिए कि राजा मेरी नहीं है बेविंद्या जब तक श्याम जिन्दा है राजा किसी और की नहीं हो सकती अमबर बेटी श्श अमबर अमबर बेटे मा क्या बात है मा अरे तु भूल गया? तुम दोलों को पूजा के लिए मंदर जाना है तु जली से नहाद हो करता यार हो जाओ बहु तुम भी नहाद हो करता यार हो जाओ मा क्या आज ही जाना पड़ेगा? हाँ उल्देवता का आशीरवार लेने सुहाग रात के बाद ही जाया जाता है यही हमारी परमपरा है वो क्या है मा कि आज मुझे एक बहुत जरूरी बिजनिस टोर पर जाना है अब तेरे टूर बूर सब्बंद इतनी मुश्किल सा तुझे खुटे सा बाला है अब यह बहुई तेरा बिजनिस है इसे तू संभाल लेकिन मा आप बहस करने की कोई जरूरत नहीं मुझे बहुत से कामें बजा रहे हैं बीवी मा मुझे भी मा कहते हैं हांडी फोर खाको रमदर सिंग की हांडी तो मैं आज ही फोर के तेरे पास उसे जरूर भेज़तोंगा और उसकी बीवी वो छोरी जिसकी वज़ा से मैं जेल कया था उसको प्रसाद बना के मैं खुदी का जाओंगा करता है वो लोग आगे चुप जा तुम लोग उठा मंदित को मैं राधा बेभी की शादी क्या हुई हमारी तो बर्वादी हो गई राधा बेभी नहीं तो बिंधिया भी घर चोड़कर कहीं चली गई अ आज दिवुज़गे देख बिंधिया को डूटके दूटके अःत हो रही है मा, उसके बिना कुछ भी अच्छा नहीं लगता है जीना मुश्किल हो गया हमारा देवी मा, एक बार उससे बिर्वा दे उसका चल्वा दिखा दे इस बार हमें से एक किविली और दूसरे की भावी बन परी रहेगी वो देवी मा, देवी शरण में आये कुछ तो बता, कहां ढूते उसे शरण में देवी मा, देवता क्या है वासे अरे चुप, देवी मा ने बिल्दिया का पता बता दिया शरण शरण गाट में जाए हो जाए हो देवी मा, जाए हो यह मार की जगा बंदर कहा से आवे यह कलू, तेरी ख़वर बराबर थी ना आप मीमा, वो लोग आते ही होंगे साथ, अमबर चिंग आ गया आईए ख्यार मर्द के साथ पूझा करना मेरे ले मौत होगी क्या फिर बे अब मुझे जबरदस्ती मंदिर ले जाएंगे चलिया, घर चल तरा आज तरो पच गया हमबर से लेकिन तेरा किरिया करम मैं अपने हाथों से करूँगा मुझा कली तुम दोनोंने हा मा, यह लो प्रसाद आज सा तुने मुझे से कभी जूट नहीं बोला और अब यह दूसरा जूट बोल रहा है क्या बात कर रहे हो मा, कैसा जूट एक जूट बो, सोहाग रात जो के कभी हुई नहीं और दूसरा जूट यह पुजा का प्रसाद, पुजा जो तुम दोनोंने की ही नहीं मुझे तो पहले ही शक हुआ था यह कौन सा राज है जो तुम उससे चुपाना चाहता है और क्यो चुपाना चाहता है जब तू शादी करके आया था तो तो तेरा चिरा कितना खिला खिला था यह राग धर में अचानने क्या हो गया। कुछ नहीं हुआ मुझे बताने ही पड़ेगा। क्या इसने कुछ किया। मैंने काना मा कुछ नहीं हुआ। अगर कुछ नहीं हुआ तो तेरी आवाद में यह तलखी कहां से आई। मा तुम तो बस खा मुखप। कुछ ता कुछ बोलती रहती हो इस घर से तो जंगल अच्छा है Mom год Bol मेरा बेटगा तेरा पती नहीं है नहीं है Bol meda Bem माजी, पहुड़ानी के चाचा जी आये है चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी बाहू, रुखो चाचा राधा राधा मेरी गुडिया पेटी पेटी, ठीक तो हो जो चाचा राधा आपके यहां यह कौन सी रस्म है जिसमें नई नवेली बहु को ऐसे तोफे दिये जाते हैं और आपके हां कि यह कैसी रस्म है जिसमें एक नई नवेली बहु अपने पती को पती मानने से इंकार करते अगर राधा बच्चलन और बेशरम है तो गंगा पतीता है और ये मत समझेगा कि हम लड़की वाले हैं इसलिए आप जो भी कहेंगे हम बरदाश्ट कर लेंगे अरे हमने तो फूलों को भी एजाज़त नहीं दी थी कि वो हमारी बेटी पर कोई गुस्ताखी करें बहु तुम अंदर जाओ राधा कहीं नहीं जाएगी आप यहां हमारा अपमान करने आया है मैं यहां राधा को लेने आया हूँ हमार यहां एक बार बहु घर की चौकट के अंदर आ जाए फिर उसकी अर्थी ही भार जाती है अर्थी तो निकलेगी इस चौकट से मगर एक नहीं सेख लो यह ठाकुर श्रीकांद की प्रतिया है क्या बात है माँ बहु के चाथा अपनी भती जी को लेने आये हैं थाकुर साब शादी के बाद आपका अशिरवाद लेने का मौकाई नहीं मिला जीते रहो बेटी आप राधा को क्यों ले जाना चाहते हैं इसकी वज़ा आपकी माता जी ने राधा के बदन पर जगा जगा अपने हाथों से लिखती है लीजिये पढ़ लीजिये कहां ले जाएंगे आप मुझे चाचा जी वहीं जहां से मेरी आठी निकले थी अगर तुम्हें उस घर में रहना पसंद नहीं तो हम कहीं और जाके रहेंगे बेटी तेरा चाचा इतना गया गुजरा नहीं कि तेरा पेट नहीं भर सके नहीं चाचा अब राधा यहां से निकलेगी तो अपने शाम में खो जाने के लिए शाम मुझे तो यह सोचकर भी डल लग रहा है महबत की यह दिवान की ना जाने तुम्हें कहां ले जाएगी अब तो शाम की एक ही मन से लपन दिया मौत या राधा आप कब तक मुझे माफे मांगते रहेंगे कब तक जूट बोल बोल कर मुझे बचाते रहेंगे मेरे कारण आपको दुख्य से और कुछ नहीं मिलने वाला मैं सोच रहा था जगह बदलने से शायद किसमत बदल जाए क्यों ना हम कुछ दिनों के लिए कहीं दूर चले जाएं पालनपुर रेल स्टेशन पे हमारी कोठी है पालनपुर जहां मैंने पहली बार आपको देखा था हाँ जहां मैंने पहली बार कुछ सुना था क्या तुम्हारी पास रिकिया हुआ कुमः क्या जाआ क्या जञे कि लीड़ कि भीडुर क्यान जाए एला एलाइ पांसरी खूब बजाता है, अगर राधा यहां होती, तो धुन सुन का रुख नहीं पाती, दोड़ी दोड़ी चलिए आती राधा यहां नहीं है, तो पर कहा है राधा, बता हूँ राधा के नाम की मालाज अपने वाले, अपने आवकाद देखिये तुने, आज राधा ठाकुर अंबर सिंग की पत्नी है, उनकी इज़त पर हाट डालने का अंज्याम जानता है तू यह पगले, यह तो खैर मना के ठाकुर अंबर सिंग अपने पत्नी के साथ कहीं बाहर गए हुए, अगर वो यहां होते, तो तेरी इसी जगे यहीं समाधी बना देते राधा, कहां तुम राधा, अब कहां ढूंदो तुम्हें सच-पुछ राधा का बहुत बढ़ा दीवाना है, अरे इतनी शद्दास ही अगर भगवान को भी चाहता तो वो भी से मिल जाते अरे तुम लोग क्या समझाओगे, मैं तो अपने भगवान को ही ढूंद रहा हूँ, बल्कि सथ तो यह है, कि मैं जिसे ढूंद रहा हूँ, वो मुझे भगवान से भी जाता प्यारी है, मेरी राधा आप है कहाँ, इस कमरे में हम दोनों हैं, फिर भी लगता कोई नहीं, सच, अगर आपकी उदासियों को जमा किया जाए, तो इस दिन के उजाले में भी रात हो जाए दिन हो या रात, मेरे लिए तो दोनों बराबर है, मैंने तो सोचा था कि जगह बदलने से किस्मत बदल जाएगी, मगर मेरी रातों के मुकदर में अभी तक जान नहीं, हमें आए तीन दिन हो गए, और आपने अभी तक कोठी के बाहर कदम तक नहीं रखा भीतर विराना होना था कुर सहाब, तो बाहर भी विराना हो जाता है मैं इतने करीब से आपको आवाज दे रहा हूँ, फिर भी मेरी आवाज आपके दिल तक नहीं पहुंचते और उतनी दूर से उस बांसुरी के आवाज पहुंच के मेरा दिल मेरे पास कहा है ठाकुर सहाब आप वहाँ दस्तक दे रहे हैं, जहां कोई नहीं रहता इंतिजार का फल मीठा होता है, लेकिन आज मुझे समझ में आया, जब फल सामने हो तो इंतिजार कितना मुश्कल होता है इंतिजार का फैसला आपका था, मेरी शर्त नहीं, मेरा फैसला आप जानते हैं हमें डर है, कहीं हमारा सबर तूट न चाहे प्लाङ समय लोगा ताइ कर दो बाल कर दो कर दो कर कर दो कि की कि दो कहा हूं लादा! यह क्या कर रहे हैं? मुझे मुझे, आपने हमें बचन दिया था ना दिया था, वचन एक ठाकुर ने दिया था, लेकिन प्यार तुमसे अंबर सिंग ने किया है, वो अंबर सिंग जो अपनी मन्जिल से सिर्फ कुछ कदम दूर, अपनी हस्रतों और अर्मानों की आज में जुलसता हुआ, इंतिजार कर रहा है, एक ठाकुर अपना वचन तोड़ नहीं सकता, और अंबर सिंग अपना वचन निभार नहीं सकता, सिर्फ आप ही हमें इस वचन से मुक्त कर सकते हैं, मैं आपसे भीक मांगता हूँ, मैं आपसे भीक मांगता हूँ, वचन, आपने दिया था, हमने मांगा नहीं था, क começ eating असे न मिलना भी आपका फैसला होगा ऑ अजारण होसे खynnाभी ओकिष्थ उसे नियका भी आपका फैसला होगा और उसे अज़रना, तोना भी लाओ, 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 लाओ! काट के उंगली, अलम बनाओ, दिल के लबं से निख दूँ, माम तेरे लाओ, लेटर, लाओ, लेटर, लाओ, लेटर काट के उंगली कलम बनाओं दिल के लगू से निठ दूँ नाम तेरी मंदली लगनले लगनले ल South declaration भून जी लगनले लेया इचित कल दो झाल झाल रुप जाए लाए मन कोई तेरे खबर हर पन मैं मामू गुआ देखो तुझे तेरे एक नजर जी न सकू ना मर पाहूं दीवाना मैं हो जाऊं काट के उंगली खलम बनाओं दिल के लहूं से लिख दो लाँ लकान से ल teknी लाँ दो लुप लूब लुब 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 प्लेट पर लंब आगाए और बाइब आगाए अधिस्य में और प्रॉट प्रॉट आगाए अधियो प्रॉट राश्ते में विश्वयो पॉट है यह तो दिवाना लगता है पदा नहीं कहां कहां से चले आते हैं मजनूद यह तो दुर्गा का वेटा है शाम इसकी माँ तो इसके घम में मर गई यह भी तो पुलिस की गोलियों से मारा गया था ना पुलिस की गोलियों से बच गया मगर ठागुर साब के कहर से कैसे बचेगा कि आप मुझे उस शाम की हंडी फोड़ने का बयाना दे रहे जिसने एक बार जेर से भागने में मेरी मदद की थी क्यों तुमें इसमें कोई एतराज है बयाना मिले तो मैं अपने बाप की भी हंडी फोड़ दो अगर एक बास समझ में नहीं आई ठागुर साब आप उस दिवाने मजनु का शिगार क्यों करना चाते हैं इसलिए कि उसके दिवान की अब हमारी रुस्वाइपंती जा रही है और फिर हमारी बेटी राधा ठाकुरा मरसिंग की पत्नी है हम नहीं चाते हैं केश की ये तास्तान ठाकुरा मरसिंग की कानों तक पहुंचे उस हराम जारे शाम की वज़ा से आज हमारी बेटी जिंदगी को ठुकरा कर मौत को गले लगाना चाती है इस सारे फसाद की जड़क वो हराम जादा शाम है हम चाते हैं के तुम अस जड़क को हमेशा के लिए उखाड़कर भेंगतो आप फिकर ना किजिए ठाकुर साब शाम की हंडी तो मत भूड़ी दूगा और अब हंडी भूड़ने में मजा पाथ आईगा नहीं अपने जीते जी मैं शाम को मत नहीं दूगा आम मत पतोत्व को के लिए उगा चवज़ने में अपने रहीं दू़ने बिरेन तुम ड़िया की बाट तूबस जब पिलेगे छिएर्ण पाई हम एंग शहाँ! शहाँ! मेरा शहाँ वाफसाँ जा बाई हाँ! शहाँ मैरीए हम ठाइए हम जारे। प्हारी हूँ अरे, इमाल किन कहा जा रही है? शाप लादा मेरा शाप राधा मेरा शाप मेरी राधा राधा आकर आकर मेरे पर ढूड लिया, राधा मेरे पर ढूड लिया मुझे इतनी दूर ले चलो मुझे इतनी दूर ले चलो जहां में कोई जुदा ना कर सके राधा मालकिन नदी में खुद गई नदी में? जिहां, नदी को इस पार कोई बाफसरी बजा रहा था उसे सुनते ही मालकिन, शाम शाम कहते हुए नदी में कुद्वे शाम राभी श्याम शाम यह क्या किया, शाम तुमने क्या किया? अपने उंगली काटकर तुम्हारा नाम लिखाता रहा था अपने खून से तुम्हें पैगाम लिखा था मेरे लहू की एक एक बून्द तुम्हारा नाम लेती थी तुम्हें पुकारती थी तुम्हारे लहो की हर बूत मेरा नाम बनने से पहले मेरे हाथों की हीना बनती थी तुम्हारा एक एक आसू मेरे आखों में उमित का छिलाग जलाता था इस इंतिसार की कारब तो मैं सिंदा रही शाम और ना रादा कप्त की लाश हो गई थी और अब मैं मर भी जाओ तो मुझे कोई काम नहीं मौत की बात मफ्करो रहा था अब तो हमें नहीं सिंदगी शुरू करनी है नहीं सिंदगी शुरू करनी है इसे कुछ मत कही दाता इसे कुछ नहीं किया किया क्यों नहीं मौुपपत किया हमने कामोश मैं तुम से नहीं अपनी पत्नी से बात कर रहा हूं मैं आपके पाहां पड़ती हो दाता इसे जोड़दीचे किसे चोड़ रही जिताकुर साथ मैं आपके बाप बढ़ती हूँ हमने आपके लिए जूट बोला आपकी हर गलती को माफ किया आपकी हर गुस्ताखी को पड़दे में रखा और आप ठाकुर खांदान की हर मान मर्यादा को बेपड़दा करके चली आई हमने एक पती के हक को ठोकर मार दी लेकिन आपकी इज़त को दाग नहीं लगने दिया और आप एक पती की इज़त को ठोकर मार कर चली आई और आज और आज भी आपको उस पती की फिकर नहीं जिसका प्यार इंतजार की आग में हर नमा चलता रहा बल्कि आज भी आपको इसकी फिगर है तो ठीक है आज तक आपने एक ठाकुर का सब्रत देगा है आज उसका इंतकाम भी देख लीजिए बैटी हर दिन शोलो पर मैं हर राद सोया हूँ उन शोलो पर तुम्हारा शाम कुछ देर ख़़ारे कर देगे कैसा लगता है नहीं तकुर तुम मेरे शाम को छोड़ दो नहीं रादा मौपत रहन की भीक नहीं मानती मौपत बगावत है और यह आग आग नहीं हमारा पच्चम है अंबर सेंग यह मत समझना कि मुझे चलाकर तुम इस आग को भुजा दोगे यह आग हर शाम और हर रादा के सीर में जलेगी चलती रहेगी परवाना जलने के लिए बहुत बेचैन है लगा दो आग ठेरो चाटा जी चाटा जी मेरे शाम को बचा लीजी चाटा जी ठाकोर अंबर सेंग जब तब ठाकोर श्रीकान जिंदा है अपनी बेटी की खुश्यों की होली नहीं जलने देगा बांदो इनेवी ताकि हकीकत को अफसाना बनते हुए यह भी देख ले अंबर सेंग अंबर सेंग तुम्स् depends है मेरा जनम की आप ताटा ठाकोर साहब सोते alors मेरा हर पल जनम ता देख़ार हो लर लाव एने आहमत कीजी ठाकोर साहब और अगर करना तो शाम के साथ मुजे बचाब दीजे प्यार अगर कुछ शूर है, तो सदय हम भालो के मिले चाही ढाकूर साफ, इस साफ कीजिए ढाकूर साफ! अगर तुम्हें जला दूंगा तो तुमाशा खुद देखेगा ढाकूरम्बस सेंग, यह मत बुलो कि तुम्हारे ऊपर भी कोई है अगर कोई है तो बुला उसे, बुखार उसे, देखता हूं कौन आता है अंगारो मी जली नामी जनम जनम का प्यार गंगा जमुना बनके बरस जार सुन ले मेरी पुकार बदरारे बरसोरे दिनी सावन बरसोरे बदरारे बरसोरे दिनी सावन बरसोरे बदरारे बरसोरे बदरारे बरसोरे बदरारे बरसोरे मिस्वा पिरा मेरा जिवान आठा शाम संगरा आठा आठा शाम पिरा किस्वों पिरा हम बिच्रेला कुर नजाए जनम मरने के साथ सवाला बिच्रे दिनों का आज दिना के दिन के बैल सोरे बद्रारे बर सोरे दिनी सावन बर सोरे काफा दिनी आज चुरादे चाहिं चाहिं दिने के साथ सोरे बद्रारे बर सोरे दिनी सावन बर सोरे कि लुखानी चुप लुखानी खुखानी थूः हाची आरी, हाची आरी हाची आरी, हाची आरी तुखन शाद, शाद मी अचाजन, अपनी लाब की याज निखादे, तुछ को असल सावरी खतादे, मेरे ख्यार को खाज पचाल है, जो शोलो को फूल बना दे, खाज भूभी बर्खा बरसा दे, मर्खुमार खिर्खे के चादे, तुट के बहे सुरे, बद्रारे बरसुरे, दिंसावन बरसुरे, चाओ के मेरे आज चुरादे, चल्या चल्दाए सुरे, बद्रारे बरसुरे, जिंसावन बरसुरे, हुआ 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 हु च्वơn ने आई श्याद शक्रूर रादा तुम धीको ना तुम धीकोラ ना पेर महताज नहीं रादा महत वारे जिस्म चीन सकती है मैं तो भूली किया था कि राधा और शाम के बीच दिवार बनना वैसे ही है जैसे चांद और चांदनी के बीच दिवार बनना सागर और लहर के बीच दिवार बनना बदन और साय के बीच दिवार बनना तुम्हारे प्यार ने तो आसमान का सीना चीर करत दिया मैं तो बैसिक इंसान हूँ अमबर सिंग तुमने ये साबित कर दिया है कि तुम्हे सच्चे ठाकर हो वो तो तब साबित होगा जब मैं खुद राधा और शाम का ब्याहर रचाऊंगा अरे वा या तो आशिकों की मेफिल सजी हुई है इस मजडू ने जेल से भागने में मेरी मदद की थी और क्या करू ठाकर अजीत सिंग से इसकी हांडी फोडने का बयाना मैं ले चुकाऊ और एक बार जब मैं बयाना ले लेता हूँ तो हांडी फोड़े पगयर नहीं मनता ये बाठ ठाकर स्रीकान से पूछ लो इनकी कस्तूरी की हांडी भी मैंने फोड़ी थी बयाना लेकी राम सबे आपकर अंबर सिंग इस स्री लॉंडिया के वज़े से तोने मुझे जेल बिटवाय था ना तेरी हांडी तो मैं बगयर बयाना लिये फोड़ूँगा और फिस इस लॉंडिया से असूल करूँगा वीवा कुट्रे उस दिन तो तु बच्चिया था लेकिन आज तु नहीं बचेगा जाओच्चों दुझ जाओड़ू तु लिय्च्चों तु प्याओं८ भाग बच्चों परेघ्चों Aééééé! Aéééé! Neyıiji! Ney! Aéé listening! Caaam! Takozaam! Cidra, cidra! Cidra, cidra! Benifika, çorda çağım. Cidra, cidra! Oplu, rada, koba, cidra! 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 FLUG All N mak ja creative bah ya Kaaa haaa Kaaaaaaaaar Kaaaaaaa नाँड़ू। हुआ हुआ हुआ! को ऊड़ों पागाजी एजए। झारbbe कि एचार राज कार कि एचार राजल बनत्त कार राज अचार राज। तुआ हुआ है। वर्लाज एचार प्राज चार राजरी वर्लुए। भालो, पोचो! पोचो! ठार्ष प्रहन्य है तुम्हार और स्थीता रार्ष हुआ है। प्रोपन खारुनियम् हाँ!!! हाँ!!! अजए!!! हाँ!!! हाँ! ओजए!!! फर हुए ँफस्न हुए एक रिए。 झायक cognition चौौौौ। झायक झायक को कि एाध המח Mr. Eeeh! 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 Meri Ejiam! Eeeh! Lada! Lada! Benes Ronyi! Hocunin ezinle gidişiap! Lada! Heyi! Eeeh! Eeeh! तो मुझे अकिला छोर के देचा सकते, शाम, मुझे अकिला छोर के देचा सकते राधा, राधा बेटी आप आगे पापा, मुझे मालूम था, आप मेरी डोली को कंधा देने जरूर आएंगे शाम, शाम, शाम आप हार गे पापा नहीं वीटी, मैं तुम दुनों को जिदा करने के लिए नहीं आया हूँ शाम वीटी, तुम्हारे प्यार ने मेरे आँखे खोल दिये भीटी ये तुम्हारे लब लेटर्स, जिन्हें मैं कागस के टुगड़े समझता रहा आज मैं समझाऊँ के प्रेम की गीता है ये जो शाम ने अपनी राधा के लिए अपने खुन से लिखे दी आखे कोल बेटे, धाकूर अजीग सिंग तुमसे तुमारी जिंदगी की भीख मांगता है बेटे आँखे खोल चाप, आँखे खोल, अपने राधा के लिए आँखे खोल बेटे चाप राधा आँखे खोल, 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 आँखे जब से तुमी में समाइए जब से तुभी में समाइए आई तेरी बाउं में आई